बिस्मिल्लाय रौफ्मान रौहीम मैं हूँ अंजीनियर उस्मान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान आटो यूटूब रिपेरिंग चैनल दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सुजूकी स्प्रिंटर वन टैन के जब आप इंजिन को फिट करते हैं तो उस इंजिन मे कौन कौन से साइस के बोल्ट लगते हैं और कौन सा बोल्ट आपने किस साइस का बोल्ट आपने किस जगा पर लगाना है वो बताऊना तो दोस्तों यह बहुत जरूरी होता है अगर आप किसी जगा पर बड़ा बोल्ट लगा देंगे तो इससे पला हराबी हो सकता है तो दोस्तो सुजूकी के जब भी हम इंजन को री बिल्ड करते हैं यानि जब भी हम सुजूकी के इंजन को जोडते हैं तो उसमें टोटल नो बोल्ट्स होते हैं जिन में से चार बोल्ट्स जो हैं वो बड़े साइस के होते हैं और दोस्तो तीन बोल्ट्स जो हैं वो उससे चोट को्टे साइस के ह DW दोस्तों अब हम इनकी साइस को मेईअर करेंगे अगर आपका एक या वाला बोलट खराब हो चुका है तो आप कैसे स्पेर पार्ट की शोब पर जाएंगे और कैसे बताएंगे कि कौन से साइस का बोलट हमें चाहिए तो ये बहुत जलूरी होता है साइज का आपको इसका पता होना चाहिए तो दोस्तों यह जो बड़ा सबसे पहले हम इस बड़े बोल्ट के साइज को मेजर करते हैं विद्धी हेल्प ओफ डिजिटल वर्नियर कैलिपर तो दोस्तों यह मेरे पास डिजिटल वर्नियर कैलिपर है तो सबसे पहले मैंने इस को ओपन कर देता हूं और मैं इसकी लेंद को मेजर करता हूं तो दोस्तों इसका जो साइज है वो बनता है तीन अशारिया 3.175 या दुबारा इसको चेक कर लेते हैं दोस्तों ये दोस्तों इसका एक्जैक्ट साइज है वो है 3.180 इंच यानि के अगर हम इसको मिली मीटर में मेजर करें दोस्तों तो ये पेमाश बनती है इसकी जो लेंध है वो 81 मिली मीटर बनती है यानि के जब आप जाएंगे इस साइज का बोल्ट लेने तो उसको बोलेंगे 6 जरब 81 नमबर का हमें बोल्ट दे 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 तो दोस्तों 81 मिली मीटर के सुजूकी के इंजन में चार अदद बोल्ट लगते हैं ये 81 नमबर के 81 मिली मीटर के बोल्ट है अब चलते हैं तीन बोल्ट्स ये हमारे पास दोस्तों तीन बोल्ट्स ही हैं अब इन तीन बोल्ट्स का साइज मेजर करते हैं और देखते हैं कि इसका साइज क्या आता है तो दोस्तों इसका साइज जो है वो तक्रीबबन 2.185 इंच आता है 2.85 इंच को अगर मिली मीटर में कनवर्ट करें तो इसको 25.4 से जरब देंगे तो इसकी प्रिमायश हाइदी तक्रीबबन 55.5 पैशार्य चार मिली मीटर या 55.105 तो दोस्तों जब भी आपने इस साइज का बोल्ट खराब होगा तो आपने बोलना है कि 55 mm का हमें बोर्ट देदें ये तीन सुदूकी के एंजन में 55 mm के तीन बोर्ट लगते हैं अब चलते हैं सबसे चोटे बोर्ट की तरफ दोस्तों इसका जो साइज है वो होता है एक अशारिया आठ जिरो इंज अगर हम इसको मिली मीटर में कनवर्ट करें तो यह 40 mm इसकी लंबाई आती है यानि जब भी हमने मार्किट में जाना है तो हमने बोलना है कि 6 जरब 40 mm का हमें बोर्ट दे रहें तो अब हम चलते हैं की बोल्ड कहां पर लगने हैं तो यह भी मैं आपको बताता चलूँ है यह वाल यानि कि यह 46 mm के दो बोल्ट हम ने लगा दी एक यहां पर लगेगा दोस्तो और एक यहां पर लगेगा ऐल फिल्टर वली जगा पर दो बोल्ट हमने लगा दी हैं अब हम चलते हैं नेक्स बोल्ट के तरफ दोस्तों ये हमारे पास सबसे बड़ा 81 mm का बोल्ट है ये यहां पे लगेगा 81 mm का एक यहां पे लगेगा एक यहां पे लगेगा और दोस्तों दो बोल्ट तो हैं वो आपके स्लंडर बली साइट पे लग जाएगा एक इदर और एक इदर यहां पर दो बोल्ट 81 mm के यहां पर लगे और यहां पर लगे बाकी रहे के तीन बोल्ट और तीन बोल्ट दोस्तों एक यहां पर लग जाएगा एक दोस्तों यहां पर बोल्ट लग जाएगा और एक बोल्ट यहां पर लग जाएगा और इस तरह हम सु आपने इंजिन की रीबिर्ड करनी है जब भी आपने एंजिन को जोड़ना है तो बोर्ड आपने जिस साइज का बोर्ड जहां पर लगेगा आपने वहीं पर लगाना है ये बहुत जरूरी होता है तो दोस्तो यह थी आज की हमारी वीडियो उमीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है और आपको काफी नौलिज मिल रहा है अगर आपको बाइक से रिलेक्टिड कोई भी क्वेस्टन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताके आपको नेक्स आने वाली वी प्रकिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में अल्ला हाफूस।